अगर हम मेजावर्टी की बात करें तो 99% केसेज में यही होता है कि जो मेडिसीन इसमें चलाई जाती है यह लोपैथी में वो क्या करती है जो पेशेंट की बिमारी होती है उसको दिन पर दिन खराब ही करती जाती है अगर किसी को डाइबटीज है तो ऐसा नहीं कि मेडिसीन लेने के बाद डाइबटीज ठीव हो गया या हिपरेटेंशन उसका ठीव हो गया बलकि एक समय के बाद कब पहले एक कमपाउर में चल लए थी समझ लीजे 5 mg चल लए थी वो इफेक्ट खतम हो जाएगा फिर उसके बाद 10 mg की जरुद पड़ेगी फिर 15 mg की फिर 20 mg की अभी एक कमपाउंट चल लाता है फिर दो कमपाउंट चलेगा फिर तिन कमपाउंट यानि धीरे धीरे आप डिजीज की कंडिशन को बिगार्ड है उसको ओवर्डूस करते जा रहा है और बाद में क्या होगा मेडिसिन काम करना बन फिर इंसुलीन देना शुड़ू अब इंसुलीन देते देते एक दिन आएका और्गन फेलिवर हो जाएगा सेम यह से हाईपर टेंशन हाई ब्लाड पिशन में भी होता है सेम यह थाराड की भी कहानी है आप किसी भी क्रोनिक डिजीज को उठाक मेडिसिन के कंपाउंड बढ़ते जाते हैं और एक समय आता है कि बोल देते हैं अब यह ठीक नहीं होगा ऑपरेट करा लीजिए या भी ट्रांस्प्लांट करा लीजिए यह तब भी हो रहा था अब भी हो रहा है कोई चेंज नहीं हुआ और इससे इनकी अंतरादमा पर कोई असर भी नहीं पढ़ता कि हम सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं इनके लिए यही सही है क्योंकि इनको सिखाया ही जाता है यहां पर क्या बताया गया है कि बहुत सारे ऐसे होमेपैथ हैं जो मिस्गाइड़ हैं और रियल्टी में जो तब बोला गया था वो आज भी एकड़म प्रैक्टिकली सही है कैसे वो या तो अपने आलस के वज़े से सीखना नहीं चाते हैं वो एलोपैथी की प्रैक्टिस करते हैं या फिर एलोपैथी मिला की देते हैं होमेपैथी में या फिर ऐसे लोग जो दूसरी केटेगरी के हैं वो हर एक डिजीज की स्पेसिफिक मैडिसिन गूंते रहते हैं जिसे हम कहते हैं न थेरापेटिक मैडिसिन देना एक्चुल में थेरापेटिक का मर्ड वर्ड का मतलब कुछ और है लोग उसे गलत Interpretate करते हैं हमीपाटिक खुदे एक ठेरापेटिक मैडिकल साइन्स है लेकिन ठेरापेटिक का मतलब यह नहीं है गी आपने एक डिजीज के लिएक मैडिसिन फिक्स करती ठेरापेटिक का मतलब होता है एक बलकॉक मैडिसिन उस disease condition में या उस system में काम करती है और उनकी differentiation करके उन पर prescription होता है तो यह misconception है therapeutic को लेके पर्राइब और उसन सेख़ समके लाइब बचलेफ़ोगन सेख़ोगन झाया है तो यह सेख़ो आपिए